Hi everyone, welcome back guys. हमने कल की वीडियो में आपको डिफॉर्मेशन इन स्टेप्ड बार कैसे फाइंड आउट करते हैं सारी चीज़ें बताई थी। तो आज हम एक क्वेश्चन करेंगे जो गेट में आया हुआ है। तो क्वेश्चन में हमें बताया है the total elongation of structural element fixed at one end, free at the other end and of varying cross section is shown in the figure when subjected to a force P at free end is given by. जो हमारा ये पूरा का पूरा जो एलिमेंट है या बार है, ये एक साइड से फिक्स्ड है और दूसरे साइड से फ्री है। जहाँ से ये फ्री है वहाँ पे पी अमाउंट का फोर्स लग रहा है, ठीक है। जो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ अभी, ये मेरा ये है बार है, ठीक है। तो इस बार का जो है लेंथ यहाँ से इस पॉइंट तक एल है, यहाँ से यहाँ भी एल है। अब अगर इस बार को देखेंगे, इसमें क्रॉस सेक्शनल एरिया वेरी हो रहा है, ठीक है। तो इसका two A cross sectional area है, इसका ए है और इस बार का ए है। तो इसको हम बार को अगर नाम देंगे ए बी सी डी, इसको अगर हम नाम देंगे तो ये नाम दे सकते हैं, ठीक है। ए बी मेरा एक बार हो गया। अब हमें क्या करना है, हमें इस पूरे बार में elongation निकालना है। We have to find elongation of A D, ठीक है। कल हमने आपको बताया कि स्टेपेड बार में elongation कैसे निकालते हैं। ये जो है स्टेपेड बार का क्वेश्चन है, गेट में आया हुआ है, ठीक है, दो मार्क्स का। तो यहाँ पे पी अमाउंट का जब फोर्स लग रहा है तो क्या होगा, ये बार यहाँ से इलोंगेट होगा, आगे की तरह क्या होगा, खिंच जाएगा। तो यहाँ पे टेंसाइल फोर्स लग रहा है, इसकी वजह से जो भी elongation आएगा वो पॉजिटिव आएगा। पहली बात आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। अब elongation इन स्टेप्ड बार में क्या होता है, हमें क्या करना पड़ता है, इस बार को ऐसे काटना पड़ता है कि इसमें ए ई जो है कांस्टेंट रहे। ई क्या है, इलास्टिसिटी मॉड्यूलस है, ठीक है। तो elasticity modulus throughout bar same है, ठीक है। अब हम इस बार को काट लेंगे, ठीक है। तो ये एक मेरा सेक्शन ए बी हो गया। सेक्शन कहाँ पे काटना है, जहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया वेरी हो और जहाँ पे फोर्सेस लग रहे हों किसी भी पॉइंट पे, ठीक है। अगर यहाँ पे कुछ फोर्स लगता है इस पॉइंट पे तो मैं यहाँ से यहाँ एक सेक्शन लेता। अब यहाँ पे ए से बी सेक्शन इसलिए इसलिए भी ले रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होता है, पॉइंट बी के बाद चेंज होता है। तो ए बी एक सेक्शन लिया, फिर मैं लूँगा बी सी एक सेक्शन ले, ले लूँगा बी सी, और फिर फाइनली सी डी। ये ऐसे सेक्शन क्यों लिए, क्योंकि हमने यहाँ पे बी सी का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन वो टू ए है हर पॉइंट पे, सी डी का ए है। अब हम फार्मूला जो हमारे पास यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन के लिए डिफॉर्मेशन का फार्मूला है वो P L by A E है। इस फॉर्मूले से हम फाइंड आउट कर सकते हैं टोटल डिफॉर्मेशन। अब टोटल डिफॉर्मेशन इस बार का क्या होगा, deformation of bar A D is equal to deformation of section A B plus deformation of section B C plus deformation of section C D. तो ये डिफॉर्मेशन टोटल मेरा आ जाएगा। Deformation of A D is equal to deformation of A B. अब ए बी पे डिफॉर्मेशन के लिए हमें ए बी पे फोर्सेस चाहिए। आप देखो डी पे, यहाँ पे डी पे यहाँ से फोर्स लग रहा है पी अमाउंट का, इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ से पी अमाउंट का फोर्स लगेगा। अब सी पे यहाँ से सी पे जो है फोर्स लग रहा है मेरा यहाँ से इस तरह, ठीक है, टेंसाइल, तो इसको बैलेंस करने के लिए मुझे अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स यहाँ से पी लगाना पड़ेगा, ठीक है, ताकि ये पी बैलेंस होगा। अब इस पी को बैलेंस करने के लिए यहाँ से पी लगाना पड़ेगा। अब यहाँ पे बार है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, ये फिक्स्ड है, तो इस फिक्स की वजह से एक रिएक्शन आएगा, ठीक है। अब बी पे फोर्स यहाँ से पी लग रहा है, इसको बैलेंस करने के लिए ये फोर्स पी लगाऊंगा। अब यहाँ पे जो रिएक्शन आएगा वो पी के बराबर होगा, तो वो इस डायरेक्शन में होगा, तो उसको भी हम आर ए लिख लेते हैं, वो पी के बराबर होगा। अब ए बी पे आप देखो elongation ऑफ ए डी क्या होगा, elongation ऑफ ए बी, तो ए बी पे elongation के लिए फोर्स चाहिए, ठीक है, तो ए डी बी में फोर्स, अब ए बी में कौन सा फार्मूला लगाएंगे, P L by A E. P क्या है, पी मेरा फोर्स है, वो पी ही है, ठीक है, वो पी के बराबर ही है। लेंथ एल है, एरिया ए है और इलास्टिसिटी मॉड्यूलस ई है। प्लस अब बी सी की बात करेंगे, बी सी में फोर्स पी है, लेंथ भी एल है, area of cross section two A है एंड इलास्टिसिटी मॉड्यूलस ई है। और सी डी में भी force P, length L, area of cross section A, elasticity modulus E है। अब देखो P L by A E, P L by A E, तो क्या हुआ, two P A, two P L by A E हो गया, प्लस में half of P L by A E, तो ये कितना हुआ, two plus half, two point five P L by A E, ये मेरा फाइनल डिफॉर्मेशन आ गया भाई, ठीक है। So net deformation in bar A D is equal to two point five P L by A E. तो इस क्वेश्चन में जो करेक्ट ऑप्शन मेरा होगा वो ऑप्शन सी होगा, ठीक है, option C, option C will be correct option. So इस तरह से हम गेट के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। हमारा कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, सेक्शन कहाँ पे काटना है वो पता होना चाहिए, ठीक है, क्वेश्चन को इजीली कर सकते हैं, ठीक है। सो होप गाइस आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, इस क्वेश्चन का सोल्यूशन अच्छे से आपने समझा होगा। So in next video will be with awesome content. Till then you take care.